दोस्तों गर आप भी विराट कोली को एक महान के लाड़ी मानते हैं तुमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीज़ेगा दोस्तों भारत और आस्ट्रेलिया सीरीज से पहले आस्ट्रेलिया की महानतम कप्तान रिगी पॉंटिंग ने इस शिंकला के विजेता को लेकर एक ऐसी भविशिवानी कर दी है जिसे सुनकर आपके पैरों तले जमीन के सक जाएगी इतना ही नहीं उन्होंने भारती टीम को लेकर कुछ ऐसा कह दिया जिसे सुनकर आपको भी अपने कानों पर यकीन करना मुश्किल हो जाएगा तो आकिरकार किसे बताया पॉंटिंग ने भारत और आस्ट्रेलिया की एतिहास एक शिंकला का विजेता जानने के लिए आप हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा लेकिन उससे पहले आप सबी को क्या लगता है कि रिकी पॉंटिंग और महिंदर सिंग धोनी में कौन है बहतर कप्तान इस बात का जवाब हमें नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर दीजेगा दोस्तो एश्या कप के निराशा जनक सफर के बाद भारती दर्शकों के लिए खुशी के ऐसे कई पल आने वाले हैं जिसके लिए हर एक भारती बेसबरी से इंतिजार कर रहा है आपको बता दे कि भारती टीम को 20 सितंबर से आस्ट्रेलिया के खिलाफ T20 शिंकला खेलनी है और आने वाले T20 विश्व कप की तयारियों के लिहास से ये शिंकला भारती टीम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है और इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि इस बार T20 वर्ल्ड कप आस्ट्रेलिया में खेला जाना है ऐसे में मेजबान देश के साथ विश्व कप के ठीक पहले T20 सिरीज खेलना भारती टीम की तयारियों को पुखता करने के लिहास से बहुत ही महत्वपूर्ण है ऐसे में हर व्यक्ति की नजर इस समय भारत और आस्ट्रेलि को लेकर कई चौकाने वाले खुला से कियें रिकी पॉंटिंग ने बताया कि भारत और आस्ट्रेलिया की सिरीज दोनों देशों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है क्योंकि T20 विश्व कप के लिए अब मुश्किल से एक महीने का समय बचा हुआ है ऐसे में हर विश्व कप के लिए अपनी तयारियों को पुखता करने में जुट गई है T20 वर्ल्ड कप से ठीक पहले भारत और आस्ट्रेलिया जैसी विश्व की दो सबसे खतरनाक टीमों का आपस में टक्राना बिलकुल सही है और T20 विश्व कप में भूचाल ला सकता ही है और मुझे बिलकुल भी आशरे नहीं होगा कि भारत और आस्ट्रेलिया के बीच आज तक के एतिहास के सबसे खतरनाक T20 शिंकला को देखने मिलेगी वहीं पॉंटिंग ने आगे कहा कि भारती टीम ने अभी एश्व कप केला है और उसमें भारती टीम ने बेहदी निराश्वा जनक प अपने पिछले कई मुकाबलों को जीत कर बहतरीन रिदम पकड़ा है इन दोनों टीमों की वर्तमान स्थिती को देखते हुए मुझे तो यहीं लगता है कि आस्ट्रेलिया इस सीरीज को जीत लेगी लेकिन भारती टीम को हम हलके में नहीं ले सकते हैं क्योंकि वो भारत दे सब्सक्राइब कीजिए वारे यूटूब चैनल को धन्यवाद